हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? आज एक फिर नया वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि इस Navratri में माता रानी को किन किन चीज़ों की भोग लगती है। आइए इस बारे में हम बात करते हैं। दोस्तों, 17 अक्टूबर 2020 से माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों के विधि विधान से पूजा प्रारंभ हो जाएगी। इन दौरान माँ को प्रसन्न करने के लिए उन्हें भक्तगण हर दिन अलग प्रसाद चढ़ाते हैं। आप भी जानिए किस दिन माँ के किस रूप में क्या चढ़ाने चाहिए, इसका विशेष क्या होता है। आइए इस वीडियो में हम जानते हैं। दोस्तों, नंबर एक, पहला दिन शैलपुत्री। Navratri के शुरुआत माता शैलपुत्री के पूजन के साथ की जाती है और इस दिन माँ देवी माँ को शुद्ध देसी घी अर्पण करें। ऐसा करने से भक्तों को सभी कष्टों और रोगों से मुक्ति मिलती है। तो नंबर दो, दूसरा दिन ब्रह्मचारिणी। पूजन के दूसरे दिन माता ब्रह्मचारिणी को शक्कर, सफ़ेद मिठाई, मिश्री और फलों आदि का भोग लगाने से माता की विशेष कृपा हासिल होती है। दोस्तों, नंबर थ्री, तीसरे दिन चंद्रघंटा। Navratri के तीसरे दिन माता माता के स्वरूप चंद्रघंटा का पूजन करने का रिवाज है। उन्हें दूध से बनी हुई मिठाई व खीर भोग लगाना चाहिए। दोस्तों, नंबर फोर, चौथा दिन कुष्मांडा। दुर्गा माँ के कुष्मांडा स्वरूप को समर्पित Navratri के चौथे दिन उन्हें मालपुआ भोग लगाए और पूजन के बाद प्रसाद के तौर पर बच्चों को वितरित करें। दोस्तों, नंबर फाइव, पांचवा दिन स्कंद माता। भक्तों की अच्छी सेहत और दुर्गा माँ के आशीर्वाद के लिए Navratri के पांचवें दिन माँ के स्कंद माता स्वरूप को भोग में केला चढ़ाया जाता है। दोस्तों, नंबर सिक्स, छठा दिन कात्यायनी देवी। Navratri के छठे दिन कात्यायनी देवी को शहद का भोग लगाना शुभ माना जाता है। इससे भक्तों के जीवन में मधुरता आती है और उनकी आकर्षण शक्ति में वृद्धि होती है। दोस्तों, नंबर सेवन, सातवां दिन कालरात्रि। जिंदगी में आने वाले संकटों से अपनी रक्षा पाने के लिए माता को कालरात्रि स्वरूप को गुड़ या गुड़ से बनी हुई मिठाई का भोग लगाया जाता है। दोस्तों, नंबर एट, आठवां दिन महागौरी। Navratri के आठवें दिन माता के महागौरी स्वरूप को नारियल का भोग लगाए जाने की परंपरा है। आप नारियल से बनी मिठाई भी उन्हें अर्पण कर सकते हैं। दोस्तों, नंबर नाइन, नौवां दिन सिद्धिदात्री। नव Navratri के आखिरी दिन माँ दुर्गा के सिद्धिदात्री स्वरूप का पूजन किया जाता है। इस दिन माँ को अनार और तिल का भोग लगाया जाता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर इस वीडियो को अच्छा लगे तो अपने जो दोस्त तक जरूर शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता चल पाए कि Navratri में 9 दिन माता के 9 स्वरूपों को किन चीज़ों की भोग लगानी चाहिए। और इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करके बताइए कैसे लगा। और इस चैनल में पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। धन्यवाद।